Hello everyone and welcome to the YouTube channel of SEEKHSHA. Guys part seven है एग्रीकल्चर Previous Year Questions का। मैं आपको पेपर बता देता हूँ कि अभी तक जितने भी हमने पार्ट्स देखे हैं वो सारे के सारे पार्ट्स आपके ibps afo, अ, जो 2021 था, बेसिकली जो जैन 2022 के अंदर एग्जाम हुआ, उसमें से वो सब क्वेश्चंस हैं। इतने सारे पार्ट्स आप सोच रहे होंगे सर क्यों बना रहे हो, क्योंकि लेक्चर्स को बेटा छोटा रखना है, 10 मिनट 15 मिनट मैक्सिमम 20 मिनट, ठीक है। आधे घंटे से ऊपर तो किसी हालत में जाना ही जाना नहीं है, ताकि आप देखो मोटिव इनका ये है Previous Year Questions का और ये यूट्यूब लेक्चर्स का कि यार आप पढ़ रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, आप कहीं पर कुछ कोर्स देख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, बीच में आप थक जाते हो, आपको रेस्ट लेना है, ठीक है। आप मेट्रो में, बस में, टैक्सी में, ऑटो में, ऊबर में, ओला में कहीं पर ट्रैवल कर रहे हो, आपके पास 15-20 मिनट का स्पेयर टाइम है, तो आप एक यूट्यूब वीडियो को खोल लो और चला करके देख लो और उसमें से आपका इंपॉर्टेंट कंटेंट कवर हो जाए। और ये कंटेंट ऐसा है जो अल्टीमेटली आपको पेपर में आपके 1 घंटे, 2 घंटे, 3-3 घंटे के जो लेक्चर्स हैं उनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट इसमें आपको कंटेंट ड्रिवन वीडियोस हैं बेसिकली। आज इतनी फालतू बात कर रहा हूं मैं, नहीं तो जनरली क्या होता है हम आते हैं फटाफट शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो 10 से 15 मिनट में आपको जो जनरली यूट्यूब के ऊपर अगर आप बाकी के लेक्चर्स देखोगे तो 30 टू 45 मिनट्स में भी जितना कंटेंट वो कवर नहीं कराते हैं, वो मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको 10 से 15 मिनट की वीडियो के अंदर दे दूं। तो वो बेटा बेसिकली डिफरेंस है, ओके। एंड ये, अ, MCQ, अ, क्वेश्चंस हैं हमारे 2000 plus agriculture and rural development के एमसीक्यूज हैं, मेनली एग्रीकल्चर के एमसीक्यूज हैं, ओके। तो ibps afo, NABARD या किसी भी एग्रीकल्चर बेस्ड एग्जामिनेशन में अगर आप पेपर देना चाहते हो तो आप ये, अ, कर सकते हो और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस हैं, ठीक है। अभी एक EARLY30 करके आपका Discount Code भी चल रहा है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। इसका एक फ्री Sample Test भी बना हुआ है, वो भी आप देख सकते हो, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, लिंक अगेन डिस्क्रिप्शन में है। एंड ये हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं बेटा, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो, यूट्यूब के ऊपर कमेंट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो आप। अब फटाफट से पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। A C A B C takes training from which of the following institute? Again IBPS AFO का क्वेश्चन है। अब सबसे पहले तो ये ए सी ए बी सी क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, और उसके बाद किस इंस्टीट्यूट से ये ट्रेनिंग लेता है। बेसिकली बेटा ये एग्रीकल्चर एक्सटेंशन जो आपका nabard grade A में एग्रीकल्चर एक्सटेंशन का टॉपिक है ना, उसमें से ये डायरेक्टली क्वेश्चन, अ, निकल करके आता है। सो ए सी ए बी सी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए और फिर ये किससे ट्रेनिंग लेता है वो पता होना चाहिए। So the right answer guys over here is option B, manage. अब हम ए सी ए बी सी और मैनेज क्या है इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले A C A B C, A C A B C की फुल फॉर्म क्या है? Agri clinic and agri business centres scheme. Agri clinic and agri business centre scheme इसकी फुल फॉर्म है। तो ये भी आपको याद होनी चाहिए क्योंकि वो पूछ सकता है दैट व्हाट डज ए, पूछ लेगा कि ए सी ए बी सी में से ये वाला ए किस चीज़ के लिए स्टैंड करता है, ठीक है, वो इसको बोल्ड कर देगा और बाकी को जो है अनबोल्डेड टेक्स्ट की फॉर्म में आपको देगा, तो पूछ लेगा जो बोल्डेड टेक्स्ट है उसमें ए क्या है। ओके, तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Ministry of agriculture and farmer welfare इसको इंप्लीमेंट करती है और नाबार्ड जो है वो सब्सिडी चैनलाइज करती है, जो भी एग्री क्लिनिक और एग्री बिजनेस सेंटर्स वगैरह को सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है ना इस स्कीम के अंदर, वो नाबार्ड के थ्रू चैनलाइज होती है। ठीक है, अब ये ACABC के ऑब्जेक्टिव क्या है कि कैसे जो ऑलरेडी एक्सटेंशन एफर्ट्स सरकार के चल रहे हैं उनको फर्दर इंक्रीज किया जा सके। ठीक है, फार्मर्स को कैसे जो एक्सटेंशन एक्टिविटीज हैं उनके मैक्सिमम बेनिफिट प्रोवाइड किए जा सकें और इसके अंदर कैसे बिजनेस मॉडल को, एग्रीप्रेन्योर्स को यूज किया जाए। ठीक है, और ये पेमेंट बेसिस पे और फ्री ऑफ कॉस्ट बेसिस पे दोनों बेसिकली एक्सटेंशन सर्विसेज फार्मर को प्रोवाइड की जाएंगी ताकि एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट के लिए काम किया जा सके, साथ ही साथ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की जा सके। ये बिजनेस मॉडल के through self employment opportunities create की जा सके अनएम्प्लॉयड एग्रीकल्चरल ग्रेजुएट्स के लिए या डिप्लोमा होल्डर्स के लिए या जिन्होंने इंटरमीडिएट की है एग्रीकल्चर में, बायोलॉजिकल साइंस ग्रेजुएट्स हैं, पीजी हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है एग्रीकल्चर रिलेटेड कोर्सेज में, तो वहां पर ये वेरियस बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अब मैनेज क्या है आपका? मैनेज बेसिकली बेटा आपका 1987 के अंदर इस्टेब्लिश हुआ था। जब ये इस्टेब्लिश हुआ था the name was National Centre for Management of Agricultural Extension. Hyderabad के अंदर इसको सेटअप किया गया था Ministry of Agriculture and Farmer Welfare ने। ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है और बेसिकली मैनेज इसका एक एक्रोनिम है, एक शॉर्ट नेम है। Okay, in recognition of its importance and expansion of activities all over the country, इसको नेशनल इंस्टीट्यूट का स्टेटस दे दिया गया था 1992 में, एंड तभी इसका बेसिकली ये नाम भी चेंज किया गया था, जो इसका प्रेजेंट नेम है National Institute of Agriculture Extension and Management. Manage basically India का एक रिस्पॉन्स है कि कैसे जो वेरियस चैलेंजेस हैं एग्रीकल्चरल एजुकेशन से रिलेटेड, एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन से रिलेटेड, उनको डील किया जा सके। ओके, सो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए पेपर में पूछा गया था। ये नाबार्ड के अंदर भी पूछा जा सकता है कि मैनेज क्या है, कब इस्टेब्लिश किया गया था, नेशनल इंस्टीट्यूट का स्टेटस कब मिला, मैनेज की फुल फॉर्म क्या है, इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है। तो वेरियस क्वेश्चन इसमें से आपके डिराइव होते हैं। सेकेंड क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं, इनमें से कौन सी ड्रॉट ब्रीड ऑफ कैटल है where cows are less milker, जहां पर आपको काउज बहुत मिनिमम मिल्क आपको प्रोवाइड करती हैं, लेकिन जो बुल्स हैं उनको कार्ट और एग्रीकल्चर के अंदर उन, उनको यूज किया जाता है फील्ड्स में। Option A Sahiwal, B Gir, C Tharparkar, D Krishna Valley and E Red Sindhi. What will be the right answer? So the right answer over here guys is option D Krishna Valley. Krishna Valley. Okay, तो कृष्णा वैली के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Originated from black cotton soil of the watershed of the river Krishna in Karnataka. तो बेसिकली जो कर्नाटका का कृष्णा रिवर वाला जो रीजन है ना, उस वहां पर जो ब्लैक कॉटन सॉइल वाला एरिया है वहां पर मेनली आपको ये ब्रीड मिलती है, और साथ ही साथ महाराष्ट्र के कुछ बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर भी।
एनिमल्स का साइज काफी लार्ज है, ओके, और, अ, जो बॉडी है वो शॉर्ट है और डीप है, लूजली बिल्ट है। Tail almost reaches the ground, काफी लंबी पूंछ होती है और क्योंकि, अ, शॉर्ट लेग्स होती हैं इसी वजह से tails almost reaches the ground. Common colour grey white और डार्क शेड होता है इनके फोर क्वार्टर्स और हिंड क्वार्टर्स के ऊपर। अ, एडल्ट मेल्स जो हैं वो ज्यादातर वाइटिश होती हैं। ओके, बुलक्स जो होते हैं इन ब्रीड के वो they are very powerful animals. Okay, तो आपने स्लो प्लोइंग करनी है या वर्किंग क्वालिटीज काफी अच्छी उनकी होती हैं। काउस फेयर मिल्कर्स हैं, बहुत ज्यादा मिल्क नहीं देती हैं। एवरेज यील्ड जो है 900 केजी पर लैक्टेशन का इसके अंदर रहता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप याद इसके बारे में रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है जी कि एक इरिगेशन वाटर सोर्स है, उसके अंदर कंसंट्रेशन सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस की 20, 10 और 8 मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर है। तो सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशियो क्या होगा इस वाटर का? ठीक है, इसके अंदर एक फॉर्मूला यूज होता है। अब ये अगर फॉर्मूला नहीं मालूम तो किसी भी हालत में तुक्काबाजी लगा के आंसर हो ही नहीं सकता। ठीक है, अक्कड़ बक्कड़ बॉम्बे वो करके आंसर करके आना है तो कराओ, नहीं तो कोई चांस ही नहीं है। आंसर इसका 6.67 है। सोडियम अब्सॉर्प्शन रेशियो होता क्या है, इसमें बेसिकली हम देखते हैं कि सोडियम आयंस का कितना मेजरमेंट है as compare to calcium and magnesium. ठीक है, इसके लिए जो फॉर्मूला यूज किया जाता है वो क्या यूज किया जाता है, जो सोडियम कंसंट्रेशन है उसको आप डिवाइड करते हो square root of one half of calcium and magnesium concentration, square root of one half. तो इसको बेसिकली आप कैसे लिखोगे, Na divided by calcium plus magnesium divided by 2। तो अगर अब मैं आपको पीछे क्वेश्चन में लेकर के चलूं, ठीक है, यही फॉर्मूला मैं यहां पर लिख लेता हूं, Na divided by calcium plus magnesium divided by 2। तो सोडियम मेरे पास कितना है, 20 divided by calcium plus magnesium, that is 10 plus 8, 10 plus 8 divided by 2। अभी अंडर रूट के अंदर ही आप इसको डिवाइड कर दोगे तो 20 divided by under root nine, uh, eighteen by two. मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करके दिखा देता हूं। एटीन बाई टू को आप काटोगे तो यहाँ पर 9 आ जाएगा और 9 का 9, अ, किसका स्क्वायर होता है 3, तो ये क्या हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 3। अगर आप इसका स्क्वायर रूट ले लोगे तो 20 डिवाइडेड बाय 3 जब आप सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा 6.67। तो सिंपल सा फॉर्मूला है, सोडियम को डिवाइड करना है कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम के स्क्वायर रूट से, ठीक है, डिवाइड, अ, उसके कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम के हाफ के स्क्वायर रूट से, ठीक है, जो भी आपको वैल्यूज गिवन है, तो ये इजीली आपको आंसर इसका मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रुसेलोसिस डिजीज को अगर आप प्रिवेंट करना चाहते हो गोट्स में तो आपको कौन से मेजर्स लेने पड़ेंगे? Option A dipping in CuSO4 tank, ओके, ऑप्शन बी कहता है isolation, vaccination, blood test and culling of affected animal. C कहता है proper medication and antibiotics. D कहता है क्लीन हाइजीन और ई कहता है अवॉइडिंग ग्रीन फॉडर फीडिंग। तो यहाँ पर बेटा आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आइसोलेट कर दो जिस एनिमल को डिजीज है, वैक्सीनेशन, ब्लड टेस्ट ताकि प्रॉपरली आपको टाइमली डिजीज का पता चल जाए, एंड अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा इसके लिए कंट्रोल मेजर्स बने नहीं है तो आपको आप लास्ट में अफेक्टेड एनिमल्स को कल करना पड़ेगा, किल करना पड़ेगा। ओके, सो ब्रुसेलोसिस के डायग्नोसिस भी बड़े डिफिकल्ट हैं क्योंकि सिम्टम्स के बेसिस पे सिर्फ आप इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। और ये एक जूनोटिक डिजीज है। जूनोटिक डिजीज का क्या मतलब होता है कि जो एनिमल से ह्यूमंस के अंदर जिसके इफेक्ट आ जाते हैं। तो मेनली इस डिजीज का तभी पता चलता है जब ह्यूमंस जो कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं गोट्स के, they also get some mild fever, ठीक है, एंड उस टाइम पर बेसिकली पता चलता है कि हाँ ब्रुसेलोसिस के साइंस हैं। एंड डायग्नोसिस आप कर सकते हो by isolation of organisms and by serological tests के थ्रू आप कर सकते हो। कोई बहुत ज़्यादा एडिक्वेट ट्रीटमेंट इसकी है नहीं अगर डिटेक्ट हो जाती है, ठीक है। मेनली आप क्या करो, हाइजीन का ध्यान रखो, टाइमली वैक्सीनेशन प्रोवाइड करो, टाइमली टेस्टिंग एंड डिस्पोजल होना चाहिए जो भी वेस्ट है, गुड मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस को फॉलो करो, सेपरेट क्वार्टर्स यूज करो जब बर्थ गिविंग प्रोसेस यानी कि किडिंग प्रोसेस को आपने फॉलो करना है, इम्यूनाइजेशन करो आप वेरियस वैक्सीनेशंस का इस्तेमाल करके, but ultimately if the disease has been contracted, अगर डिजीज गोट को हो गया तो अल्टीमेटली आपके पास एक कलिंग का ही ऑप्शन बचता है। Now we are here at the last question guys. Zero tillage got successful because of. Zero tillage के सक्सेसफुल होने का रीजन क्या है? A soil amendment, B herbicide, insecticide, fungicide, pesticide. Zero tillage क्यों यील्ड में भी अच्छा निकल करके आता है और प्रोडक्शन भी इंप्रूव करता है? उसके पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट मेजर रोल प्ले करते हैं हर्बिसाइड्स। हर्बिसाइड्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं क्योंकि जीरो टिलेज के अंदर आप क्या कर रहे हो, जीरो टिलेज के अंदर जो बेसिकली स्टबल था उसको तो आप बर्न नहीं कर रहे हो, उसको आप हटा नहीं रहे हो, वेस्ट को आप हटा नहीं रहे हो, तो उससे क्या होगा, उससे वीड्स का रिस्क बढ़ेगा और उन वीड्स को आपको अल्टीमेटली कंट्रोल करना पड़ेगा। तो हर्बिसाइड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो हम राइस वीड सिस्टम की भी बात करें। ओके, सो हर्बिसाइड्स को स्प्रे किया जाता है ताकि वीड्स को किल किया जा सके जो राइस हार्वेस्ट के बाद बेसिकली इमर्ज हो रही हैं। Weeds that emerge in the wheat crop are effectively controlled with a single herbicide application. तो हर्बिसाइड एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जीरो टिलेज की एक्टिविटी को सक्सेसफुल बनाने में। Surveys have shown that farmers practicing zero till in wheat fields rely exclusively on herbicides for weed control. Research has shown that zero tillage in combination with herbicides led to doubling of wheat yield in comparison with zero tillage and no herbicides. तो अल्टीमेटली अगर हर्बिसाइड यूज नहीं किए तो यील्ड के अंदर इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं देखा गया, हर्बिसाइड्स यूज करने के बाद जो यील्ड है वो डबल हुआ। तो यहाँ पर अपने को हर्बिसाइड्स की इंपॉर्टेंस जो है वो समझ में आ जाती है।
चलिए with this we are done with another five question guys. इसी तरीके से क्वेश्चंस डलते रहेंगे, डू नॉट वरी। और ये पांच क्वेश्चन, इसको अगर आप पांच क्वेश्चन की सेंस में देख रहे हो ना, फिर तो कोई फायदा ही नहीं है। फिर मतलब आपको वही रोग लगा हुआ है जो यूट्यूब के ऊपर आता है ना कि यार पचास क्वेश्चन सौ क्वेश्चन, वो भी करते हैं, वो हम भी करेंगे मॉक टेस्ट के टाइम पर कि हाँ फटाफट से हमने सौ क्वेश्चन करने हैं। बट अभी हमारा एम है कि पांच क्वेश्चन मतलब कि पांच इंटू थ्री पंद्रह क्वेश्चन हर मिनिमम ऑन एन एवरेज एक जो मैं आपको क्वेश्चन कराता हूं उसमें तीन क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन होती ही होती है ऑन एन एवरेज, कई बार ज्यादा भी होती है। ठीक है, पीडीएफ टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत हो व्हाट्सएप मेल सब आपके पास कॉन्टैक्ट है। Okay, will see you in the next class guys, till then all the best and bye.